ध्यान दीजिएगा बोर्ड पे। अभी तक हमारा चैप्टर का नाम क्या चल रहा था? Cost of capital. Sir cost of capital में हमने क्या क्या कर लिया? अगर मैं फर्स्ट क्लास की मैं बात करूं तो cost of capital के अंदर हमने देखा था कि हमें तीन बातों पे फोकस करना है, तीन बातें सीखना है। एक मैंने कहा था कि हमें सीखना पड़ेगा क्या, केई, याद होगा आपको, मैंने कहा था एक सीखना पड़ेगा केई, जो कि हम सीख चुके हैं, लेकिन हाँ ध्यान रखना केई के अंदर एक कॉन्सेप्ट अभी भी पेंडिंग है, जब ग्रोथ ईयर वाइज ईयर देगा तो अभी भी पेंडिंग है। और दूसरे मैं बात करूं केपी, केपी पूरा हो गया है, और केडी, इन तीनों को हमने अच्छे से कर लिया है। आवाज नहीं आ रही, चेक करिए एक बार, वॉइस क्लियर है? अब बताइए, ठीक है? चलिए वो कनेक्ट नहीं होगा शायद। तो मैं दोबारा बता दूं, मैंने केई कर लिया है, लेकिन केई के अंदर ना अभी एक पार्ट पेंडिंग है, छोटा सा पार्ट है, ऐसा मेजर नहीं है कि सोचोगे कुछ बहुत बड़ा पेंडिंग रह गया। केपी भी कर लिया, केडी भी कर लिया। इसके बाद हमने क्या करा था सर, इसके ऊपर के कुछ क्वेश्चंस देख लिए, इसके फॉर्मूले देख लिए, फॉर्मूले समझ लिए, और फिर हमने कुछ इस पे स्पेसिफिकली क्वेश्चंस भी कर लिए हैं। लास्ट क्लास में हमने केई करा था, होमवर्क के लिए कोई क्वेश्चन था नहीं, आज मैं आपको दे दूंगा पीडीएफ भी और होमवर्क के लिए क्वेश्चन भी मिल जाएगा। आज हम करेंगे, लास्ट क्लास का ये पार्ट था, यानी हम तीनों चीजें सीख चुके हैं। आज हम सीखेंगे cost of capital. आज का टॉपिक है सर, ये तो चैप्टर ही है, ये तो हमारा चैप्टर ही है ना cost of capital. तो आज हम cost of capital सीखेंगे, जिसके अंदर क्या रहेगा सर, cost of capital की मैं बात करूं तो cost of capital में अब जो हम कॉस्टिंग सीखेंगे KE plus KP plus KD, इन तीनों का एक कंबाइंड परसेंटेज सीखना होगा अब हमें, तीनों का कंबाइंड। हमने इंडिविजुअली तो सीख लिया ना कि सर केडी का इतने परसेंटेज है, केपी का इतने परसेंटेज है, इंडिविजुअली तो सीख लिया मैंने। अब हमें क्या सीखना होगा, तीनों को ऐड करके कम है, बहुत आसान है। अब सर अगर cost of capital की बात करें तो कॉस्ट का मतलब अगेन खर्चा और कैपिटल हम तो पहले डिस्कस कर चुके हैं। ये दो तरीके से पूछा जा सकता है और दो तरीके से निकाला भी जा सकता है। एक हो सकता है आपका बुक वैल्यू पे, बुक वैल्यू पे, और एक हो सकता है मार्केट वैल्यू पे।
सर बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू में क्या डिफरेंस है? जैसे जैसे हम करेंगे वो देखते जाएंगे, जब तक दोनों के एक एक क्वेश्चन नहीं हो जाते तब तक हमें डिफरेंस तो नहीं पता चलेगा। आज हमारा एजेंडा है बुक वैल्यू, अगली क्लास का एजेंडा होगा हमारा मार्केट वैल्यू, चैप्टर फिनिश्ड हो जाएगा, फिर फिर आपके डाउट्स रहेंगे। सर बुक वैल्यू का मतलब आपका इक्विटी शेयर कैपिटल, डिबेंचर या प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। मान लेते हैं कि फेस वैल्यू कितना होता है, बताओ इनका। अगर मैं फेस वैल्यू बताऊं दस रुपए, सौ, जो मैंने बताया था आपको सौ, लेकिन मार्केट वैल्यू जरूरी थोड़ी ये ये हो, मार्केट वैल्यू हो सकता है इसका पचास हो, इसका हो सकता है एक सौ बीस हो, इसका हो सकता है पांच सौ हो, हो सकता है ना। तो जो इस वैल्यू को कंसीडर करके निकाला जाएगा इसको बुक वैल्यू बोलेंगे, और जो इस वैल्यू को कंसीडर करके निकाला जाएगा उसे मार्केट वैल्यू बोलेंगे, ठीक है ना। इनके भी शॉर्टकट्स नेम है जिसको आपको फोकस रखना है। बुक वैल्यू को हम क्या बोलते हैं शॉर्टकट में? सर बुक वैल्यू को बोला जाता है हमारा शॉर्टकट में, मैं आगे से इसको बुक वैल्यू वाले को बोलूंगा W A C C. Examiner भी कई बार यही बोलता है W A C C find करो। सर ये डब्ल्यू ए सी सी क्या है? डब्ल्यू ए सी सी है weighted average cost of capital, ये फुल फॉर्म है। वेटेड क्यों कहा सर? क्योंकि अब इन तीनों का निकालेंगे तो जब कभी भी बहुत सारी चीजों को निकाला जाता है तो वेट के फॉर्मेट में ही निकाला जाता है वो, तो हमें वेट ही निकालना पड़ता है। जब तीनों की बात करें तो वहां पे वेटेज की ही बात होती है हमेशा, तो इसलिए इसका नाम पड़ गया weighted average cost of capital, जिसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलूंगा मैं, W A C C. Market value की मैं आज बात ही नहीं करने वाला बिल्कुल भी, क्योंकि ये अगली क्लास का एजेंडा, कोई फायदा नहीं है कंफ्यूजन क्रिएट करके। सर इसके सॉल्यूशन के करने के दो तरीके हैं, और मैंने हर बार देखा है कि अगर मैं दो तरीके बताऊं तो बच्चा समझ भी जाता है, आधी क्लास एक तरीका समझता है, आधी क्लास एक तरीका समझता है। उसके बाद फिर एक फाइनली क्वेश्चन बोलते हैं हम किससे करें। मैंने बोला करने के दो तरीके, आपकी इच्छा है भाई किसी से भी करो, तो दो तरीके हैं, दोनों में से आपको जो सूटेबल लगता है वो करो, लेकिन मैं अब एक ही कराऊंगा ताकि क्वेश्चन रेज ना हो। दूसरे वाले का एक आध क्वेश्चन बीच में डाउट सेशन के बीच में मैं ले लूंगा। दोनों तरीके से एग्जैक्टली सेम आंसर आता है, बुक में कहीं किसी तरीके से कर रखा है, किसी तरीके से कर रखा है, ठीक है, सेम। तो मैं जो करूंगा वो सिंपल वाला लेके चलूंगा पहले।
और मैं सिंपल वाले को देखा जाए, सिंपल और डिफिकल्ट कुछ नहीं है, दोनों एक ही है, बस उनको क-, बताने का और समझाने का तरीका अलग है। तो सर आज क्या हम पढ़ने वाले हैं, पहले तो वो एजेंडा क्लियर होना चाहिए हमें। आज हम cost of capital पढ़ेंगे और कंबाइन वाला पढ़ेंगे। कंबाइन वाले कैपिटल का मतलब सबका मिला के एक परसेंटेज निकालना सीखेंगे। और cost of capital के अंदर हमारे कितने पार्ट्स हैं, इसके अंदर दो तरीके से सीखेंगे, मार्केट वैल्यू को यूज करके और बुक वैल्यू। तो मार्केट वैल्यू वाला आज बिल्कुल नहीं पढ़ने वाले, सिर्फ क्या पढ़ेंगे, बुक वैल्यू का। कौन सा आज का पता है एजेंडा क्या है। चलिए सर, बुक वैल्यू वाले को करने के लिए कुछ मेथड्स होगा, कुछ टेक्निक्स होगा, बिल्कुल। और ये जो मैं बताने वाला हूं ये आपके लिए कोई न्यू नहीं है, आपने पहले कभी ना कभी करा हुआ है। आपको कुछ एक फॉर्मेट कर लेते हैं ड्राइव, ऐसा कोई फॉर्मेट ना किसी किताब में लिखा है और ना ही कोई ऐसा रूल है कि आपको इसी फॉर्मेट में ही करना है, बस एक सिंप्लिसिटी के लिए बना लिया, क्योंकि एफएम के अंदर डेबिट क्रेडिट नहीं चलेगा ना, यहाँ पे, यहाँ अकाउंट से लेना ही देना नहीं है, इतना ज्यादा कुछ लेना देना नहीं है, ये अपने हिसाब से चलेगा। ठीक है, यहां पे लिख लेते हैं हम पर्टिकुलर, या फिर यहां पे डाल लेते हैं हम सोर्स ऑफ फंड। ठीक है सर, यहां क्या लिखोगे, यहां पे मैं लिखूंगा जो भी फंड होगा, यहां पे कॉस्ट, यहां पे अमाउंट। ठीक है, दो कॉलम, तीसरा कॉलम इसको मैं एक तरीके से मान लूं, इसको एक्स, इसको एफ, यहां पे प्रोडक्ट लेंगे तो क्या हो गया, ये एफ एक्स कह लो, एक्स एफ कह लो, वो मत सोचना सर ये वाला एफ होता है ये एक्स है, मीन मीडियन मोड वाला मैंने एक मान लिया एफ एक्स की तरीके से, तो थोड़ा याद रहे। प्रोडक्ट का मतलब ये क्या रख लिया मैंने, एफ एक्स रख लिया। ठीक है, सभी को प्रॉपर विजुअल है ये वाला पॉइंट सारा, तो नहीं तो मैं थोड़ा सा इसको शिफ्ट करके बड़ा कर देता हूं। चलिए अब सोर्स ऑफ फंड, अब बताओ मुझे बताना सिंपल, अगर मैं कैपिटल कहूं तो कैपिटल का मतलब इस चैप्टर में क्या क्या है? इक्विटी शेयर है या नहीं है, प्रेफरेंस शेयर है या नहीं है, और एक वर्ड में क्या डेप्ट है या नहीं है? डेप्ट का मतलब सर डिबेंचर भी है और डेप्ट का मतलब बॉन्ड भी है। यहां इक्विटी के दो पार्टीशन हो जाएंगे जो कि हम अभी क्वेश्चन में नहीं मैं डिस्कस कर, मैंने बोला ना केई का एक पार्ट रहता है तो अभी डिस्कस नहीं करूंगा, क्योंकि जो डिविडेंड देते हैं ना, डिविडेंड के अंदर दो पार्ट हो जाते हैं, एक रिटेन अर्निंग वाला पार्ट होता है ना, वो भी आएगा, लेकिन अभी फिलहाल के लिए नहीं कर रहा। तो सोर्स ऑफ फंड में हो सकता है आपका equity, equity share capital number one, number two possibility आपका हो सकता है preference share capital, number three आपका हो सकता है परसेंटेज, परसेंटेज होगा मैंने लगाया नहीं, कोई दिक्कत नहीं, डिबेंचर। नंबर फोर आपका हो सकता है लोन, या फिर फाइव, और क्या हो सकता है, मैं सबका नाम अलग अलग ही लिख देता हूं, कंफ्यूजन खत्म। बॉन्ड हो सकता है, ये तीनों वैसे डेट का ही पार्ट है, मैंने अलग अलग लिख दिया। सर एक पार्ट छठा होगा, ये मैं लिखूंगा लेकिन बताऊंगा नहीं अभी, ऑल्दो मैं पहले ये बता चुका हूं कि होता क्या है, लेकिन अभी फिलहाल के लिए मैं इसको थोड़ा सा अवॉइड करूंगा क्योंकि मुझे अभी कॉन्सेप्ट समझाना है आपको, ठीक है। ये हो गए हमारे source of fund. Sir source of fund का मतलब यहां यहां से पैसे का इंतजाम होगा, और सर पैसे के इंतजाम की बात चल रही है तो यहां क्या होगा, यहां पैसा आ जाएगा, हर किसी के आगे पेमेंट आ जाएगा। सर यहां कॉस्ट, कॉस्ट कैसे आएगा, निकालना पड़ेगा, सीखा है तीन क्लास में, दो क्लासेस में ही सीखा है हर किसी का कॉस्ट। तो मान लेते हैं दस परसेंट है तो आपको दस नहीं लिखना, जीरो पॉइंट वन लिखना है। यहां परसेंटेज ऊपर लिख दिया तो आपको क्या लिखना है, जीरो पॉइंट वन लिखना है। तो यहां पे कॉस्ट आ जाएगा। यहां पे अगर बारह परसेंट है तो क्या लिखोगे बताओ, जीरो पॉइंट वन टू, क्योंकि बारह परसेंट है ना, इसको डिवाइड कर देना ना आप, जीरो पॉइंट वन टू लेना, ठीक है। और चार परसेंट में क्या लोगे बताओ, जीरो पॉइंट जीरो फोर लिया जाएगा। ये कॉस्ट हो गया। प्रोडक्ट कैसे करते हैं ये तो बचपन से सीख रहे हैं, मल्टीप्लाई कर देंगे। मैं ये मेथड इसलिए लेता हूं क्योंकि अभी आप देखोगे तो लगेगा ये तो बस पता ही था हमें।
चलिए अब फंड की बात करते हैं। एक तो इस अमाउंट का जो हमें अमाउंट गिवन है ना, एक तो इसका टोटल करने वाले हैं और एक टोटल करेंगे इसका, ठीक है ना। एक टोटल जो अमाउंट होगा इसका टोटल करेंगे, एक करने वाले हैं इसका। सर इसका टोटल नहीं करना, कोई जरूरत नहीं है इसके टोटल करने की, ठीक है। ये वाला काम आपको क्या करना है, क्वेश्चन से उठाना है और फिल करना है। एग्जामिनर आपके ऊपर मेहरबान रहा तो ये कॉस्ट दे देगा, वो खुद ही बोलेगा ये लो कॉस्ट, परसेंटेज मत निकालो आप, यानी सबका कॉस्ट खुद ही निकाल के दे देगा अगर एग्जामिनर ने दिया। कई क्वेश्चन में हुआ है ऐसा, अभी करेंगे ना तो देखना। बाकी आपको अगर ये कॉस्ट देता है तो सिंपल मल्टीप्लाई करके टोटल वगैरह करना है। यानी सर आपने स्टेट्स के अंदर देखा होगा कि एक मीन होता था, एक मीडियन होता था, एक मोड होता था, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं जिसके अंदर एफ एक्स वाला पॉइंट था तो मीडियन वाला पॉइंट बात कर लेते हैं, बिल्कुल स्टेट्स वाला है ना जो मीन निकालते थे हम, तो उसके अकॉर्डिंग। अब डब्ल्यू ए सी सी मैं लिखूँगा यहाँ, बताओ डब्ल्यू ए सी सी क्या है, बताया था फॉर्मूला क्या निकलेगा सर, निकलेगा यहाँ पे अगेन, इसका मतलब क्या होता है, मतलब क्या होता है प्लस करना, यानी सिग्मा एफ एक्स, समझ गए, यानी ये, ठीक है, डिवाइडेड बाय सिग्मा एक्स, मतलब किसका, और इसको फॉर्मूले को ऐसे भी लिख दो तो कोई दिक्कत नहीं, एग्जामिनर को मतलब ही नहीं है फॉर्मूले मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो जो भी रिजल्ट आएगा वही आएगा W A C C. Wait it, इसको करने के दो तरीके हैं, मैं ये वाला तरीका देखो आपको लग ही नहीं रहा होगा कि मुश्किल है, मुश्किल क्या है, पहले बहुत करे हुए क्वेश्चन, ठीक है ना, इसलिए मैं इसको प्रेफर करता हूँ। एग्जामिनर कभी भी नहीं बोलता कि आप ऐसे निकालिए वैसे निकालिए, आपको बोला जाएगा cost of capital, और सर दस से पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है ये हमेशा। एक क्वेश्चन देख लें इस पे, पहले ये समझ में आया, बुक वैल्यू है, ठीक है। हाँ अभी जो मैं फॉर्मेट कर रहा हूं ना, ये ये W A C C S पर बुक वैल्यू किया जा रहा है, ठीक है। चलिए आपके सामने एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, ध्यान दीजिए, सिंपल सा क्वेश्चन है और इसको करेंगे। करने का वही तरीका रहेगा जो पहले अभी देखा था। तो हमें क्या करना चाहिए, और मैं अगेन कह रहा हूं ऐसा कोई फॉर्मेट है नहीं किसी किताब में और कहीं भी के सर हम ऐसे ही करेंगे। ये है कैलकुलेशन पार्ट, जैसे मर्जी करिए आप। काफी बुक में कर भी रखा है ऐसे, काफी बुक में दूसरे तरीके से, तो हमें तो बस एग्जामिनर को जवाब देना है।
पहला पॉइंट क्या था? सोर्स। कोई बच्चा बोल रहा है सर पर्टिकुलर लिखेंगे, लिख दो, कोई बात नहीं, मुझे सोर्स ऑफ फंड लिखना अच्छा है, मैं ये लिख रहा हूं। और बताओ कॉस्ट को किससे डिनोट करते हैं हम? मैं वही बोल रहा था, वो एफ और एक्स मेरा था, वो ये नहीं था कॉस्ट को इससे करेंगे, कॉस्ट को के से ही डिनोट करते हैं। इसके ऊपर मैंने समझाने के लिए एफ एक्स कर दिया था, बाकी आपको लिखने की कोई जरूरत नहीं है, बस यहाँ पे आप कर सकते हो प्रोडक्ट, ठीक है ना। अब मैं नहीं लिख रहा ऊपर। सर क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलेंगे धीरे धीरे करके। क्वेश्चन में क्या कहता है? क्वेश्चन में कहता है the following information available balance sheet of company. Company के पास इक्विटी शेयर कैपिटल है, 800 शेयर है, 100 रुपए का एक है, इंटू करके दे रखा है कितना, 8 लाख का। 12% सर डिबेंचर है यहाँ पे, ये रहा। 8% लॉन्ग टर्म लोन है, कोई बात नहीं। टोटल फंड इतने का है। Determine weighted average cost of capital, इसका मतलब W A C C. The company it had the paying dividend rate 20 per share और ग्रोथ जी है ही नहीं, इनकम टैक्स 40%। तो इसको सॉल्व करने के लिए चलिए, मेरे पास तो तीन चीजें हैं, वो तीन, तीन चीजें क्या क्या है वो तो मैं लिख ही देता हूं। सर तीन चीजों में क्या है, इक्विटी शेयर कैपिटल है, 12% डिबेंचर है, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, 18% लोन है, है ना। सर अमाउंट भी लिख ही लेते हैं, 8 लाख और फिर से 8 और फिर से 24 लाख। कॉस्ट लिख लेते हैं, कॉस्ट है ही नहीं तो निकालो। कॉस्ट के लिए हमें क्या क्या चाहिए, केई चाहिए पहले, सर केई निकाल लो। केई कैसे आएगा, केई कहता है sir D one divided by P zero plus में जी। क्वेश्चन के हिसाब से डी वन डी जीरो जो भी है, जब ग्रोथ ही नहीं है, ग्रोथ नहीं है, मान लो ये इस डेट पे है 10 रुपए का है, मैंने कहा आपको कोई ग्रोथ नहीं मिलेगा, तो यहां पे भी कितना होगा, 10 ही होगा। 5 साल बाद भी कितना होगा, तो डी वन डी जीरो हमेशा इक्वल रहेगा इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रोथ है नहीं तो वो वाला कॉन्सेप्ट तो आएगा नहीं, ठीक है सर डी वन डी जीरो, तो यहाँ पे यानी 20 रखा, divided by P zero, market में प्राइस बताए क्वेश्चन का कहता है पेइंग डिविडेंड ट्वेंटी पर शेयर नहीं दे रखा जी, तो मान लो मार्केट में क्या चल रहा होगा, सौ रुपए का। सिंपल सी बात है, जब नहीं दिया तो ये अजम्पशन और ये लिखना है आपने, आपने मन में नहीं रखना ये बातें, आंसर शीट पे लिखना है कि वी अज्यूम दैट यहाँ पे मार्केट वैल्यू नहीं पता तो हमने फेस वैल्यू को ही मार्केट वैल्यू कंसीडर करके किया है। ये लिख के आना है आपको एग्जाम में, तब आपको पूरे नंबर मिलेगा। चलिए सर बीस परसेंट आया तो क्या लिख ले, ठीक है आगे आते हैं। केडी, केडी की बात करते हैं तो केडी में के एल बोल लो इसको या केबी बोल लो, बोरोइंग भी बोलते हैं। केबी पता है क्यों होता है, के और बी, बी फॉर बोरोइंग, कई बार बोरोइंग बोल देते हैं वो। केडी बोल लो, के एल बोल लो या के, मैं तो केडी के हिसाब से लेके चल रहा हूं, अब आपकी इच्छा है जो भी रख सकते हैं। सर बारह परसेंट है सौ, और डिबेंचर होगा कितने का, सौ रुपए का, तो मैंने कहा था केडी का फॉर्मूला होता है इंटरेस्ट वन माइनस में T divided by NP into में हंड्रेड, क्योंकि ये रिडीमेबल वाला नहीं है, क्वेश्चन में दूर दूर तक कहीं नहीं बोला कि पांच साल बाद रिडीम करेंगे, तो इररिडीमेबल वाला, इररिडीमेबल का फॉर्मूला लगा दिया मैंने। इंटरेस्ट बारह रुपए होगा सौ रुपए पे, नेट प्रॉफिट सौ होगा into one minus T, T दे रखा है जीरो पॉइंट फोर, तो क्या आ गया, इसको इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारा साठ, सेवन पॉइंट टू परसेंट, ठीक है। अब सेवन पॉइंट टू परसेंट को कैसे लिखें, जीरो पॉइंट जीरो सेवन टू, समझे बात। अब आगे निकाल लेते हैं एक और पॉइंट। सर इसको के बी बोल देता हूं मैं, बोरोइंग है, के डी भी बोल दो, या आप डिबेंचर तो नहीं बोल सकते, या के एल बोल सकते हो, ठीक है। क्या आएगा हमारा, अगेन इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट अठारह है, फॉर्मूला सेम रहेगा चाहे किसी का भी हो, अठारह है तो eighteen divided by hundred, one minus T, T क्या है जीरो पॉइंट फोर इंटू में हंड्रेड, सॉल्व करते हैं सिक्सटी, तो कितने हो गए टेन पॉइंट टू, निकालिए एक, या टेन पॉइंट एट आएगा, एट आएगा, टेन पॉइंट एट, कोई दिक्कत। इसको भी डिजिट यहाँ फिल कर लीजिए, जीरो पॉइंट क्या लिखें वन जीरो एट। अब इसको मल्टीप्लाई करना है तो ये क्या आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स, एक लाख साठ हजार, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करिए, इसका टोटल तो दे रखा है एग्जामिनर ने, कितने? आगे। अब टोटल करना है। इसमें आप कैलकुलेटर पे ना एक शॉर्टकट यूज कर सकते हैं। सर क्या यूज कर सकते हैं शॉर्टकट हम? आपने पहले क्या करा, मल्टीप्लाई किया। देखो एग्जाम में आपकी इच्छा है करे चाहे ना करे, ऐसा नहीं कि आपको करके दिखाना एग्जाम में, बस मैं बता देता हूं कि इस तरीके से कैलकुलेटर का यहाँ इस्तेमाल हो सकता है। कैसे? पहले आप मल्टीप्लिकेशन करिए, यहाँ पे जीटी का यूज करेंगे। कैसे मल्टीप्लाई किया मैंने, आठ लाख इंटू पॉइंट टू प्लस करके इक्वल टू करना है बस। इसके बाद फिर से आठ लाख लिखा into point zero seven two plus करके इक्वल टू करना है, प्लस करके इक्वल टू, इंटू नहीं करना आपने। इसके बाद क्या है, चौबीस लाख इंटू पॉइंट वन जीरो एट, मैं धीरे धीरे बता रहा हूं, वीडियो को बार बार देख के सीख जाओगे आप, प्लस इक्वल टू। अब ये सारा आ गया, अब मुझे दोबारा जोड़ने की जरूरत नहीं, सिर्फ इसमें कैलकुलेटर में जीटी का बटन होता है, जोड़ दिया अपने आप ही उसने, बस। आपको जैसे समझ में आता है वैसे करिए आप। जो कैलकुलेटर में जीटी का होता है वो यहाँ काम करता है, हमारा ग्रैंड टोटल होता है इसका फुल फॉर्म, उसने सबको टोटल कर दिया, कोई दिक्कत। अब क्या निकाले हम, जो एग्जामिनर ने बोला था, यानी डब्ल्यू ए सी सी, उसके लिए जगह तो बची नहीं, यहां निकाल दूं सर। फॉर्मूला अगर ध्यान से देखो तो फॉर्मूले में क्या लिखा था, एफ एक्स यानी प्रोडक्ट की बात हो रही है, तो यहां पे प्रोडक्ट की बात करें तो four seven six eight hundred. Sir क्या हमें फॉर्मूला एग्जाम में पहले लिख के दिखाना चाहिए? हाँ लिख देना, नहीं लिखोगे तब भी चलेगा, बट आप लिख देना, ठीक है। डिवाइडेड बाय चालीस लाख इनटू में हंड्रेड, इलेवन पॉइंट नाइन टू, ये हमारा आंसर है। दस नंबर इसके मिलते हैं, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है सर। एग्जाम में इसके आंसर जब आप निकालोगे तो डिफर आएगा, जब मैं सॉल्यूशन तो मैं देता हूं उसके आंसर में क्या डिफर आएगा, यहां है इलेवन पॉइंट नाइन टू, हो सकता है इलेवन पॉइंट नाइन जीरो आ जाए, हो सकता है इलेवन पॉइंट एट नाइन आ जाए, मतलब पांच पॉइंट का बहुत रेयर चांसेस होता है कि चेंजेस आए।
बाकी ऐसा नहीं है ग्यारह है तो आपका बारह पॉइंट पांच आ रहा है तो गलती हो आप। यहाँ पे इतना चल जाएगा नाइन जीरो या एट नाइन, इससे ऊपर नीचे नहीं जाएगा। ज्यादा से ज्यादा आपका आ सकता है नाइन फाइव, क्योंकि आप कैलकुलेटर पे डिजिट लोगे। अभी भी आपने बताया तो मैंने तो आपका कही हुई बातें लिख दिया, लेकिन डिजिट तो आगे भी जा रहा होगा ना वहां पे। और सर इसको करने के दो तरीके हैं ना, जब दो तरीके हैं तो दूसरे तरीके से जब करोगे तो आंसर एग्जैक्टली सेम आएगा, बस पॉइंट वन वन का फर्क आ जाएगा कुछ का। चलिए देख लेते हैं हमारा क्या आया था, नाइन टू ही आया था। अब इसका करने का तरीका बिल्कुल अलग है, मैं अभी सिर्फ दिखा रहा हूं, ऐसा नहीं कि इसी को बोलो यही सिखाओ अब। इसका देखो करने का तरीका अलग है, यहाँ पे सीसी लेते हैं, वेट लेते हैं अलग तरीके से, ये परसेंटेज ये निकालते हैं, ये परसेंटेज ये निकालते हैं, फिर यहाँ पे उन्होंने जो भी करा एक्स वाई जेड उससे हमें ले देना देना नहीं है। हमें तो इतना पता है जब भी इस क्वेश्चन को करेंगे तो सर बस हमारे दिमाग में तो एक ही है, कहाँ गया, मैच हो गया जी हमारा, बात खत्म। ठीक है ना, समझ गए बात आप। चलिए एक क्वेश्चन और करें। पहले आप यहां तक कोई बता दीजिए है डाउट तो, नहीं तो एक और क्वेश्चन पे चलेंगे। कोई डाउट है इसमें? सिंपल था, बेसिक। चलिए एक और क्वेश्चन पे आ जाते हैं। एक आपके सामने ये क्वेश्चन है, ये ऑल्दो दो क्वेश्चन है, एक नहीं है ये, ये दो क्वेश्चन है। देखिए दो पॉइंट है तो दोनों को हम अलग अलग तरीके से देखेंगे। क्या कहता है क्वेश्चन में कि ABC limited has the capital structure, ठीक है भाई। कहता है इक्विटी शेयर कैपिटल है चार लाख का और दस का एक जो कि चालीस लाख बन गया जी। प्रेफरेंस शेयर भी है वो कितने का है, चार लाख रुपए का, आगे पॉइंट के बाद जीरो है। डिबेंचर भी जी है, ये छह लाख का है। The equity share of the company quoted एक सौ दस यानी पी जीरो।
इक्विटी शेयर जो चल रहा है वो कितने का चल रहा है? क्वार्टेड का मतलब होता है मार्केट के अंदर इतने का बिक रहा है, ठीक है ना, क्वार्टेड का मतलब होता है। तो क्वार्टेड कितने का है हमारा, जो कोट कर रहा है वो 110 का। The company has the expected to be declare dividend, तो क्या दे दिया, डी जीरो या वन, वन है क्योंकि एक्सपेक्टेड है ना, तो क्या है हमारा डी वन है। चलिए, the rate of growth of dividend expected 8%, maintain tax rate 40%, तो सब कुछ समझ में आ रहा होगा। कैलकुलेट डब्ल्यू ए सी सी, अभी ये सीखा है, और दूसरे के अंदर लोन और ऐड कर देंगे एक 10%, यानी दो बार डब्ल्यू ए सी सी निकालना है। एक बार तो भाई जो जानकारी दे रखी है उससे, दूसरे बार में इसके अंदर एक और पॉइंट चिपका दो, क्या लोन ले लो और कितने का, 5 लाख का 10% के हिसाब से, और डब्ल्यू ए सी सी निकालो। समझे? पहला पार्ट करते हैं, चलिए। इतनी जगह की जरूरत है नहीं ऐसे, यानी हमें चाहिए दो फॉर्मेट है ना। क्वेश्चन तो क्लियर हो गया, इसको थोड़ा सा हम रिड्यूस कर देते हैं साइज। ये 2013 नवंबर में आया हुआ है। पहला क्या वर्ड है हमारा, क्या लिखते हैं हम, source, amount, cost, product, W A C C, ठीक है। चलिए इसके अंदर लिख देते हैं क्या है हमारा, इक्विटी शेयर कैपिटल, और क्या है जी, 12%, और क्या है, 10% डिबेंचर। अमाउंट भी ले लेते हैं, ये कितने का था इक्विटी शेयर, 40 लाख। प्रेफरेंस शेयर, और ये कॉस्ट तो पता नहीं है, वो तो निकालना पड़ेगा, तो हम दोनों क्वेश्चन एक साथ ही कर लेंगे।
ये पार्ट बी के लिए कर लेते हैं और ये पहले पार्ट वन तो करें। पार्ट वन के अंदर इसको बाद में देख लेंगे। पार्ट वन के अंदर देखो ध्यान से, कॉस्ट नहीं पता, कॉस्ट किस किस का जानना है, यानी हमें जो पता करना है वो के ई पता करना है, के पी पता करना है और के डी पता करना है। जब तक ये तीनों पार्ट नहीं पता चलता हम नहीं कर सकते, है ना। अगर मैं के डी की बात करूं, पहले के ई की बात करते हैं, तो के ई का फॉर्मूला क्या होता है sir? K E is equal to D one divided by P zero plus में जी। आप ध्यान से देखो तो आपको क्वेश्चन में क्या क्या दे रखा है सर? क्वेश्चन के अंदर आपको पी जीरो भी दे रखा है, मार्केट प्राइस जो कोटेड कर रहा है, ग्रोथ जी भी दे रखा है आपको, और क्या चाहिए हमें, डी वन भी दे रखा है पंद्रह, सब कुछ दे ही रखा है। सॉल्व कर लेते हैं, पंद्रह डिवाइडेड बाय एक सौ दस प्लस में जी कितना है जीरो पॉइंट, इसको मल्टीप्लाई कर दो तो जवाब आ गया, बताइए बताइए क्या आ रहा है परसेंटेज, पंद्रह डिवाइडेड बाय एक सौ दस प्लस पॉइंट जीरो एट। सबको सॉल्व करके, सबको सॉल्व करके बता रहे हो आप, ये तो नहीं आ रहा, पता नहीं कैसे कर रहे हो आप। हाँ ये आ रहा है twenty one point six three आ गया, ठीक है। यही के ई दूसरे में भी काम आएगा, ध्यान रखना, इसलिए मैं यहां पे कर रहा हूं। दूसरा सर अब निकाल लेते हैं हम के पी। सर केपी का अगर आप ध्यान देना ना तो केपी निकालोगे ना तो केपी रिडीमेबल वाले में तो डिफरेंट आ जाता है, लेकिन जब इररिडीमेबल होगा तो केपी पे फर्क ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि सीडीटी का पंगा ही नहीं है। अब आप निकाल के देखो केपी क्या कहता है, डी डिवाइडेड बाय आपका एनपी इंटू हंड्रेड। जब तक हमारा एनपी वाला फैक्टर चेंज नहीं होता तो सेम ही रहेगा। सर यहां पे कहता है केपी बारह परसेंट, ठीक है भाई, डिविडेंड सौ रुपए का मान लेते हैं तो बारह होगा, सौ रुपए का ही होगा, क्योंकि ना तो फ्लोटेशन कॉस्ट है, ना कमीशन है, ना डिस्काउंट है, कुछ भी नहीं है। इनटू में करेंगे हंड्रेड तो रेट अगेन क्या आ गया बारह परसेंट। केडी तब चेंज हो सकता है अगर रेट टैक्स दे रखा होगा, टैक्स नहीं है तो केडी भी क्यों बदलेगा। तो सर टैक्स तो दे रखा है तो केडी निकाल लेते हैं।
क्वेश्चन की ऊपर से जरूरत है नहीं। चलिए केडी निकालते हैं। केडी का फॉर्मूला क्या है सर? केडी का जो फॉर्मूला है केडी इज इक्वल टू, ये कौन से वाला है, रिडीमेबल या इररिडीमेबल, ये बता दो आप। इररिडीमेबल है। इररिडीमेबल में आरवी एनपी जो हम करते थे बहुत बड़े वाला थोड़ा सा फॉर्मूला, वो तो अप्लाई होता नहीं है। तो सर इंटरेस्ट कितना है, रेट दे रखा है आपको जी दस है, तो सौ रुपए का मानो तो कितना आ गया दस डिवाइडेड बाय सौ और one minus T, one minus T zero point four, तो ये आ गया जी सिक्स परसेंट। पहले वाले को सॉल्व करते हैं, ये आ गया हमारा जीरो पॉइंट क्या आया था इक्कीस तिरसठ, ये आ गया जीरो पॉइंट केपी क्या आया बारह, ये आ गया जीरो पॉइंट सिक्स आया। सिंपल सी बात है। बताइए इस वाले में कोई डाउट है क्या? ये कुछ बच्चों को शायद विजुअल ना हो। चलिए बताइए क्या आ रहा है। ये पचास कितना आ रहा है, ये आठ पैंसठ दो सौ, आठ पैंसठ दो सौ। दूसरे का बच्चे कह रहे हैं सर लोन भी, तो लोन बी पार्ट में दूसरे पार्ट के लिए यहां करेंगे, ठीक है। एट थाउजेंड छत्तीस टोटल कर लीजिए। क्या आया टोटल? नाइन फोर्टी नाइन। चलिए जी डब्ल्यू ए सी सी क्या कहता है हमारा W A C C? W A C C कहता है sigma product divided by sigma amount into hundred, क्योंकि कुछ लिखा नहीं है। प्रोडक्ट है nine four nine two double zero divided by इनटू में सर अमाउंट क्या आया? एटीन पॉइंट जी, ये आंसर डन। ये क्वेश्चन पंद्रह का आया होगा क्योंकि दो पार्ट पूछ लिया इसमें, तो ये पंद्रह का बनता है। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? बच्चे कह रहे थे लोन भी है, बिल्कुल सही बात है लोन है, लेकिन लोन पूछा है बी पार्ट के अंदर, तो मैं बी पार्ट के अंदर डालूँगा लोन, और लोन कितना है हमारा दस परसेंट, तो टेन परसेंट लोन कितने रुपए का सर? पांच लाख का। समझे बात, एक पार्ट और एड ऑन हो गया। आप एग्जाम में करोगे तो ऐसा नहीं है कि आपको एग्जाम में दोनों ही करके तो दिखाना पड़ेगा ना आपको। मैंने एक पार्ट और ऐड कर दिया। सर केई यही यूज होगा, केडी यही यूज होगा, केपी यही यूज होगा, बस एक केएल यानी लोन वाला पॉइंट हमें अलग से निकालना पड़ेगा। तो यहां पे निकाल लेते हैं केएल, केएल या केबी इज इक्वल टू क्या आएगा, सौ रुपए का मान लो, दस परसेंट मान लो, दस वन माइनस में जीरो पॉइंट डिवाइडेड दस ही, दस परसेंट था कुछ और था, वहां भी दस यहां भी दस, तो वही आ जाएगा फिर तो ये छह परसेंट आ गया। यानी अगेन इसका देखा जाए तो जीरो पॉइंट कितना है इक्कीस तिरसठ, इसका देखा जाए तो जीरो पॉइंट वन टू, इसका देखा जाए जीरो पॉइंट जीरो और ये zero point zero six, nine eight four, nine eight four ही निकाला, ठीक है। मार्केट प्राइस इक्विटी का एक सौ पांच बताया बच्चे, हाँ ये ध्यान नहीं दिया। कहता है लोन जैसे लोगे ना आपका एक इफेक्ट आ जाएगा। कहता है जैसे आपने लोन लिया, the company want to raise additional loan rupees five lakh ten percent, calculate revise W A C C और मार्केट प्राइस इक्विटी का बदल जाएगा। तो सर मार्केट प्राइस जैसे इक्विटी का बदलेगा तो मतलब क्या, मतलब ये के ई नहीं रहेगा क्योंकि के ई बदल जाएगा। तो अब मुझे के ई भी निकाल लेना चाहिए, आपने ध्यान नहीं दिया, बहुत कम जगह मिल रहा है। के ई कैसे निकालेंगे, फिर से फॉर्मूला यही अप्लाई होगा, बस फर्क ये होगा जो डिविडेंड है ना वो पंद्रह रहेगा और डिवाइड बाय जो एक सौ दस किया था वो हो जाएगा एक सौ और प्लस जीरो पॉइंट जीरो एट का इंटू हंड्रेड और कितने twenty two point two eight. तो सर ये आ जाएगा जीरो पॉइंट टू जीरो टू, तीन ही डिजिट ले रहे हैं, ठीक है, टू जीरो टू मान लो, टू जीरो थ्री मान लो एंड एक्सेट्रा। अब मल्टीप्लाई करिए, तीस हजार छत्तीस हजार, अड़तालीस हजार, एक तो आप करिए, चार मैंने, तीन तो कर ही दिया मैंने। एट जीरो प्रोडक्ट टोटल बताइए, नाइन डबल टू, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन का काम नहीं है तो मैं यहाँ डब्ल्यू ए सी सी निकाल देता हूँ आपके लिए, क्योंकि मैं फॉन्ट को छोटा नहीं कर रहा, फॉन्ट छोटा करूंगा अननेसेसरी। यहां निकाल रहा हूं इसका डब्ल्यू ए सी सी। अरे W A C C is equal to, मैं डायरेक्ट ये फॉर्मूला नहीं लिख रहा, डायरेक्ट लिख रहा हूं, nine double two divided by fifty five lakh hundred. बताइए इतना थोड़ी आएगा फर्क। के ही है ट्वेंटी टू पॉइंट, किसने बताया था? पूरा गड़बड़ करा दिया आपने, बताओ। ट्वेंटी टू पॉइंट टू एट, बच्चे बता भी रहे, मैंने ध्यान नहीं दिया यहाँ। Zero point twenty triple two, ये क्या आ रहा है? आठ इक्यानवे दो सौ। चलिए अच्छा छोड़ो ना, आ गया, ठीक है, टोटल कर दो। टोटल दस लाख, बस यहाँ चेंज हो जाएगा और ये आ जाएगा दस लाख पाँच हजार, ये एक जीरो और आएगा। सॉल्व कर दीजिए बस आप।
एटीन पॉइंट ये ये आ गया। तो पहले वाले का ये है, पहले वाले का ये और दूसरे वाले का ये। दोनों में फर्क कितना है? थोड़ा सा फर्क है, एक लोन ही तो बढ़ा, तो कॉस्टिंग इतने का बढ़ गया हमारा। इक्विटी शेयर का प्रोडक्ट कैसे आया? एट, इसके आगे ये लो एट और था भाई, पूरा पूरा डिजिट ले लिया मैंने इसलिए आ गया वो। आप कर सकते हैं, नहीं तो आप लोगों का कुछ और एक दो सौ रुपये का फर्क आएगा, लेकिन आंसर यही आएगा, करके देख लेना, आंसर पे चेंज फर्क नहीं पड़ेगा। चलिए बताइए कोई डाउट? क्लियर? अब डब्ल्यू ए सी सी का जो था करने का तरीका पता चल गया। इसमें कुछ एडवांस लेवल के भी क्वेश्चन है जिसमें कि रिटेन अर्निंग आ जाएगा, कोई ऐसा चेंज नहीं है, होना यही है, बस वो एक पॉइंट दो पॉइंट में देगा। जैसे क्वेश्चन देखते हैं कुछ, सर ये देखो 18.99, वैसे तो इसने निकाला नहीं, इसका कितना आ रहा है 18.99984, मतलब वही आ गया समथिंग, और इसका भी आ गया 18.3, हमारा क्या आ रहा था 27, समझ में आया, दो तीन पॉइंट अप्रॉक्स है, तो उसको जाने दो। इन्होंने दूसरे तरीके से, इन्होंने क्या, मैं नहीं करा था ये सॉल्यूशन भी, तो ये दूसरे तरीके से क्या था। चलिए अगेन एक क्वेश्चन आपके सामने है और मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन में सिर्फ, ये भी एग्जाम में आया देखो 2016 में, पहले क्या हुआ 13 में ये आया, ये क्वेश्चन आया आपका 13 में, तीन साल बाद एग्जामिनर ने करा चलो एक बार और दिया जाए क्वेश्चन, कुछ भी चेंज है क्या देखो एक बार बताओ, सिर्फ चेंज है, दोबारा दे दिया। तो जिसने तेरह का क्वेश्चन प्रैक्टिस किया होगा सोलह में, उसने कहा पूरा ही होगा ये तो ठीक। तो ये तो मैं आपको होमवर्क में दे दूँगा वैसे। आगे चलते हैं, ये कौन सा है हमारा, ये मुझे ही कराना पड़ेगा।
चलिए देखते हैं, पहले इसमें बता दीजिए किसी का डाउट है तो, नहीं तो फिर क्वेश्चन तो मैं बता दूंगा कौन सा करना है। कुछ बच्चों की आज फर्स्ट क्लास है तो भाई प्रीवियस क्लास जब तक नहीं देखेंगे आपको समझ नहीं आएगा। यहाँ तक कोई डाउट नहीं है तो आज का क्लास यहीं पे, और इससे जो रिलेटेड क्वेश्चंस है ना वो मैं पीडीएफ अपलोड कर दूंगा। और डब्ल्यू ए सी सी का बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन ट्राई करना है। मार्केट वैल्यू वाला अगली क्लास में पहले बुक वैल्यू के डाउट ले लेंगे, अगर डाउट आपका निकला, वैसे आ सकता है उसमें, तो अगली क्लास भी डब्ल्यू ए सी सी चलाएंगे, उसके बाद मार्केट वैल्यू चलाएंगे। इसके बाद इसमें कुछ नहीं है, चैप्टर खत्म होने के एंड पॉइंट पे है ये, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए। हाँ पीडीएफ अपलोड हो जाएगा, कल होगा लेकिन सुबह दस बजे। <laughs> कुछ बच्चे डाउट पूछ रहे हैं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, जिसको नोट करना है नोट कर लीजिए, बाकी पीडीएफ तो अपलोड क्वेश्चंस का मैं कर दूंगा। यस हिमांशु बताइए।
सर मेरा डाउट ये है कि क्या नाम है वो होमवर्क में कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं सर?
क्या कह रहे हो?
होम होमवर्क में कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं?
वो मैं दूंगा, वो मैं बताऊंगा। अभी मैं पहले सेलेक्ट करके वही पीडीएफ डालूंगा और चैट में डाल दूंगा इतने से इतने क्वेश्चन करना है, ठीक है ना।
ओके सर। सर वो बुक करें सर, वो मिड अगस्त तक हो पाएगा?
क्या मिड अगस्त?
जी सर, या उससे पहले हो जाएगा सर?
क्या सिलेबस?
नहीं बुक सर, बुक।
हाँ बुक तो आपका मान के चलो मिड अगस्त भी नहीं लगना, पहले ही हो जाएगा, मिड अगस्त नहीं लगना। एक सेकंड।
जी सर।
हाँ मिड अगस्त से पहले हो जाएगा, वो तो पहले ही हो जाएगा, अब तो बस उसी पे काम कर रहा हूँ मैं।
Okay sir.
सर पता कैसे चलेगा? काफ़ी बच्चों के डाउट्स हैं, देखते रहते हैं।